So traders, date आज ट्वेंटी फोर्थ अगस्त 2023। तो आज था एक्सपायरी वाले दिन, बहुत ही ब्रूटल एक्सपायरी रही है। स्पेशली यहाँ पर जो लोग यहाँ पर बैठ के सोच के बैठे थे बुलिश मोमेंटम है और अच्छा खासा बाइंग साइड के लिए प्लान करके बैठे थे, उनको आज के दिन मार्केट ने अच्छा खासा लॉस दिया हुआ। क्यों? क्योंकि मार्केट ने क्या किया, रिट्रेस किया, काफी लोगों ने एवरेज किया होगा, फिर अगेन नीचे आया, देन अगेन एवरेज करवाया, नीचे आया। तो एवरेज जिन लोगों ने किया होगा, जो एसएल लेके नहीं निकले होंगे प्रॉपर, आज उनको यहाँ पर अच्छा खासा लॉस देखने को मिला होगा। ओके, अब बात करते हैं कल के दिन हम लोगों को कैसे प्लान करना है फ्राइडे वाले दिन। ओके, तो यहाँ पर अगर हम देखते हैं NiftyBank को सबसे पहले, तो देखिए NiftyBank में आज के दिन हुआ क्या, ये भी हम लोग देख लेते हैं। पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पर हम लोग आते हैं तो देखिए क्या किया, मार्केट गैप अप खुला। हम लोगों ने प्लान किया था कि इस जोन के आसपास हम बाई करेंगे, लेकिन मार्केट अच्छा खासा गैप अप खुल गया, थोड़ा रिटेस्ट हुआ। अगर यहाँ से रिटेस्ट करता, इस जोन को टेस्ट करता तो डेफिनेटली मैं खुद भी यहाँ पर बाइंग साइड के लिए प्लान करता, बट लेकिन कंटिन्यूअसली मार्केट अप साइड में निकल गया तो ये अपॉर्चुनिटी हमसे निकल गई। बट लेकिन यहाँ पर गुड थिंग क्या है, गुड थिंग हम लोगों ने जो प्लान किया था एग्जैक्टली कि मार्केट जो है इस जोन तक के लेवल को यहाँ पर टेस्ट करने के लिए आ सकता है यहाँ से अपने टारगेट, तो हम लोगों ने अल्टीमेट टारगेट प्लान किया था, उस जोन को मार्केट ने यहाँ पर टेस्ट किया और यहीं से रेजिस्टेंस फेस करते हुए मार्केट डाउन साइड में आया हुआ है। ओके, अब देखते हैं हम लोगों को कल के दिन कैसे प्लान करना है। तो देखिए मार्केट ने क्लोजिंग होते होते कहां पर सपोर्ट लिया है, कल की क्लोजिंग प्राइस पे जो यहाँ पर ये सपोर्ट जोन बना था एग्जैक्टली उसी जोन पर आकर के मार्केट ने क्लोजिंग दिया, तो बहुत इंपॉर्टेंट लेवल हो जाता है। अगर हम यहाँ नीचे से फिबो लगा करके देखते हैं जहां से मार्केट ने रैली आना शुरू हुआ ये वाली, तो देखिए एग्जैक्ट फिफ्टी परसेंट के जोन के आसपास हो गया, चौवालीस हजार चार सौ चौवालीस का जोन है, ये बहुत इंपॉर्टेंट जोन है, यहाँ पर लिया हुआ है सपोर्ट। ओके, तो यहाँ पर सबसे पहले देखते हैं हम लोगों को बाइंग साइड के, जिस हिसाब से मार्केट स्ट्रॉन्ग खड़ा हुआ है तो बाइंग साइड के लिए हमें कैसे प्लान करना है। ठीक है, सिंपल यहाँ पर आते हैं हम छोटे टाइम फ्रेम पर, फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर। देखिए ट्रेंड लाइन मैंने यहाँ पर ड्रॉ की हुई है, साथ के साथ में ये हमारा है एक स्ट्रॉन्ग जोन सपोर्ट वाला। ओके, तो यहाँ पर मार्केट ने लिया हुआ है, मार्केट ने सपोर्ट यहीं कहीं होल्ड किया हुआ है। ठीक है, साथ के साथ में हम ऊपर से नीचे अगर फिबो लगा करके देखते हैं तो देखिए कहाँ पर मार्केट ने अभी 23 है, ये 38 है। ओके, तो हम लोगों को कहाँ बाई करना है, मार्केट का वेट करेंगे हम इस ट्रेंड लाइन के ब्रेकआउट का। साथ के साथ में इस ट्रेंड लाइन के ब्रेकआउट के साथ में अगर हम लोगों को मिलता है यहाँ पर ये वाला ब्रेकआउट इस जोन का, ओके, देन इसके बाद में हम यहाँ से बाइंग साइड के लिए प्लान करेंगे, जो कि लेवल बैठ रहा है यहाँ पर 660 का। क्यों? क्योंकि अब अगर मार्केट यहाँ से अपसाइड में आता है तो हम लोग यहाँ पर रिटेस्ट करते हुए ब्रेकआउट के बाद में हम यहाँ से सिंपल छोटे टाइम फ्रेम पर बाइंग साइड की अपॉर्चुनिटी देखेंगे। Double bottom, head and shoulder या छोटे टाइम फ्रेम पर हमें ब्रेकआउट मिलता है, ऐसा भी कोई साइन मिलता है कि हमें बाइंग साइड में जाना, तो डेफिनेटली यहाँ से बाई करेंगे। देन उसके बाद में अल्टीमेटली हमारा टारगेट होना चाहिए ये वाला जोन और ये वाला जोन। अगर हम यहाँ प्लान करते हैं, मान लीजिए हम सिक्स सिक्सटी के आसपास हम अपनी जो ट्रेड है वो प्लान करते हैं और स्टॉप लॉस रखेंगे हम लोग ये वाला जो स्विंग लो है इस जोन का, इस जोन का हम स्टॉप लॉस रखेंगे तो यहाँ पर हम लोगों की जो रिस्क बैठ रही है आराम से यहाँ पर नाइन्टी पॉइंट की बैटरी है, बट लेकिन हम थोड़ा रूम देके रखेंगे, ऑलमोस्ट यहाँ से 110 पॉइंट के आसपास की हम रिस्क रखेंगे। टारगेट क्या है, देखिए फर्स्ट टारगेट हम लोगों को वन रेशियो वन आराम से हम लोगों को इस जोन के आसपास ही मिल जाएगा, जो कि ठीक है चलेगा यहाँ पर one ratio one. Then ultimate target क्या है, अल्टीमेट टारगेट प्लान करेंगे हम। ये वाला जो स्विंग है ना यहाँ का, ये इंट्राडे के हिसाब से, तो आराम से हम लोगों को one ratio one point seven five का टारगेट मिल जाएगा बाइंग साइड के लिए। और अब हमें सेल कब करना है, देखिए सेल करने के मैं आप लोगों को दो, दो यहाँ पर जोन बताऊंगा, ठीक है ना। कौन कौन से जोन, एक तो जहां से हम लोगों ने अभी बाई किया है, अब मार्केट मान लो यहाँ से अपसाइड में आया, फ्लैट खुला, थोड़ा गैप अप खुला, इस ट्रेंड लाइन को ब्रेकआउट करते हुए ये जो सपोर्ट जोन है जो हम लोगों ने जोन रखा है, यहाँ पर रिजेक्शन फेस करता है, डबल टॉप पैटर्न बनाता है, या यहाँ पर inverted head and shoulder pattern बनाता है, या छोटे टाइम फ्रेम पर हम लोगों को यहाँ वीकनेस दिखाता है, तो हम इस जोन के आसपास सेल करेंगे, जो कि लेवल बैठ रहा है यहाँ पर 600 के आसपास का एग्जैक्ट। इस लेवल पर हम सेल करेंगे। टारगेट कहाँ का प्लान कर देंगे, टारगेट हम प्लान कर देंगे आज का जो बॉटम है इस जोन को हम अपना टारगेट प्लान करेंगे। तो आराम से यहाँ पर भी हम लोगों को वन रेशियो वन का टारगेट मिल जाएगा अगर हम यहाँ कहीं सेल करते हैं तो। क्यों? क्योंकि यहाँ पर एक तो देखिए ऊपर से नीचे फिबो लगाया तो 38% का यहाँ पर रिजेक्शन मिल जाएगा, साथ के साथ में रिजेक्शन मिल जाएगा, ये रेजिस्टेंस जोन था और ब्रेकडाउन हम जैसी कंडीशन देखते हो हम यहाँ पर सेल कर सकते हैं आराम से। तो यहाँ पर ये हमारा टारगेट हो जाएगा इस जोन पर, ये हमारी रिस्क रह जाएगी इस वाले जोन की, इससे ज्यादा हम रिस्क नहीं देंगे। आराम से यहाँ पर वन रेशियो टू से अबव का हम लोग टारगेट अचीव कर सकते हैं कल के दिन, ठीक है। ये हमारा पहला जोन हो गया। सेकंड जोन क्या है हम लोगों को यहाँ पर सेल करने का, देखिए अगर मार्केट कल के दिन फ्लैट खुलता है या गैप डाउन खुलता है, दोनों ही केस में मार्केट को आने देंगे हम यहाँ से नीचे, इस जोन से नीचे आने के बाद में इसको करने देंगे रिटेस्ट। जैसे यहाँ रिटेस्ट करेगा, वीकनेस दिखाएगा, then हम यहाँ पर सेलिंग साइड के लिए प्लान करेंगे। सेलिंग साइड की कंडीशन क्या है, वीकनेस होनी चाहिए हमें, डबल टॉप पैटर्न या छोटे टाइम फ्रेम पर ब्रेकडाउन, ऐसे कुछ भी हम लोगों को दिखता है, हम यहाँ कहीं सेल करेंगे NiftyBank को, जो कि बैठ रहा है यहाँ पर 440 का जोन। स्टॉप लॉस क्या रखेंगे, स्टॉप लॉस हम थोड़ा बड़ा रखेंगे इस स्विंग का, यहाँ से 110 पॉइंट 120 पॉइंट के हम रिस्क रखेंगे। टारगेट क्या करेंगे, सबसे पहले हम वन रेशियो वन के हिसाब से प्लान करेंगे, जो चौवालीस हजार तीन सौ का जोन बैठ रहा है इस जोन के आसपास हम प्लान करेंगे, वन रेशियो वन मिलेगा। और हम क्या प्लान करेंगे, जैसे कल वाली ट्रेंड लाइन है इसको हम आगे एक्सटेंड करते हैं, तो या तो ये ट्रेंड लाइन जहां भी सपोर्ट लेगी वहां का हम टारगेट प्लान कर देंगे, तो आराम से हम लोगों को वन रेशियो टू मिल जाएगा। Then अगर इसको ब्रेक करते नीचे आता है तो ये वाला जो जोन है जो प्रीवियस हिस्ट्री में रेजिस्टेंस था, अब यहाँ काइंड ऑफ सपोर्ट के जैसे काम कर सकता है NiftyBank के लिए, तो ये हमारा अल्टीमेट टारगेट होगा इंट्राडे के हिसाब से। सिंपल है। तो ये हम लोगों को इंट्राडे के हिसाब से प्लान करना है कल के दिन NiftyBank में। बात करते हैं Nifty50 की, तो देखिए Nifty50 को ज्यादा ही वीक नजर आया आज के दिन। यहाँ पर बाइंग साइड की अपॉर्चुनिटी मिली, सेलिंग साइड की अपॉर्चुनिटी कैसी थी, जैसे कि डिस्कस किया था हम लोगों ने वीडियो में कि इस ट्रेंड लाइन का जहां भी ब्रेकडाउन मिलेगा हम सेल करेंगे। मैंने खुद ने क्या किया, इसका ब्रेकडाउन किया, रिटेस्ट हुआ तो मैंने यहाँ पर अपने ट्रेड को एग्जीक्यूट कराया, पुट साइड में एक अच्छा खासा प्रॉफिट लिया। देखिए दिन भर बैठा रहा था, दिन भर मुझे कोई अपॉर्चुनिटी मिली, लास्ट में जाकर के मुझे यहाँ अपॉर्चुनिटी मिली, मैंने इसको ग्रैब किया, ठीक है, पार्ट ऑफ ट्रेडिंग। अब बात करते हैं कल के दिन कैसे प्लान करना है। तो देखिए निफ्टी को अगर हम देखते हैं तो निफ्टी हम नीचे से फिबो लगाते हैं, तो देखिए एग्जैक्ट कहाँ होल्ड किया हुआ मार्केट ने, 61.8% के जोन के आसपास यहाँ पर निफ्टी ने होल्ड किया हुआ है, तो कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल है। साथ के साथ में जो ये हम लोगों ने ये चैनल वाली ट्रेंड लाइन है, इसको हम थोड़ा आगे एक्सटेंड करते हैं, तो कहाँ लिया है, एग्जैक्ट इस ट्रेंड लाइन से ही मार्केट ने सपोर्ट लिया हुआ है। तो एक बहुत इंपॉर्टेंट लेवल पे मार्केट ने क्लोज दी हुई है डू एंड डाई वाले जोन पर, ठीक है। इसमें सबसे पहले देखते हैं सेलिंग का, तो ये सपोर्ट जोन है, सपोर्ट जोन है, अगेन मार्केट ने क्लोज होते होते इसी जोन से सपोर्ट लिया हुआ। हम क्या वेट करेंगे, फ्लैट ओपन होता है या गैप डाउन होता है, फ्लैट ओपन होता है तो नीचे आने देंगे, गैप डाउन होता है तो थोड़ा रिटेस्ट होने देंगे। सेल करना हम लोगों को इसी जोन के आसपास, जो कि यहाँ पर बैठ रहा है 370 वाला जोन। या हमारा कहने का मतलब फ्लैट ओपन हो गया, गैप डाउन हुआ, फ्लैट ओपन होने नीचे आता है, देन रिटेस्ट होने देंगे, या गैप डाउन होता है तो भी रिटेस्ट होने देंगे, और इस जोन के आसपास वीकनेस दिखाता है, छोटे टाइम फ्रेम पर रिजेक्शन लेता है, तो हम यहाँ पर सेलिंग साइड के लिए प्लान करेंगे Nifty50 को ऑलमोस्ट यहाँ से जैसे कि 370 के आसपास प्लान करेंगे। स्टॉप लॉस क्या रखेंगे, स्टॉप लॉस हम वही मैक्सिमम 40 से 45 पॉइंट का स्टॉप लॉस देंगे, इससे ज्यादा हम स्टॉप लॉस नहीं देंगे। टारगेट क्या प्लान करेंगे, एटलीस्ट वन रेशियो वन, जो कि हम लोगों को आराम से 325 के आसपास मिल जाएगा। देन इसके बाद में अल्टीमेटली देखिए, अब मार्केट ने इस ट्रेंड लाइन को अगर यहाँ पर सेलर्स स्ट्रॉन्ग हैं, ट्रेंड लाइन को ब्रेकडाउन, इस सपोर्ट को ब्रेकडाउन दे दिया, तो डेफिनेटली मार्केट जो है इस जोन को टेस्ट करने के लिए आएगा, जो कि हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा एज एन इंट्राडे के हिसाब से। तो हम क्या करेंगे, हमारा अल्टीमेट टारगेट प्लान करेंगे हम लोग इस जोन के आसपास का, जो कि हम लोगों को आराम से वन रेशियो टू पॉइंट थ्री का टारगेट देखने को मिल सकता है सेलिंग साइड में Nifty50 में। और एक बार ये लेवल टूटा तो देन उसके बाद हमें अच्छा खासा सेल अप देखने को मिलेगा, वो आगे की बात है। बात करते हैं अब इसमें बाइंग साइड के लिए कैसे प्लान करना है। तो सिंपल रहे बाइंग साइड का, जैसे कि हमने प्रीवियस वीडियो में डिस्कस किया था, एक रेजिस्टेंस जोन है, तो सबसे पहले हम वेट करेंगे इस रेजिस्टेंस जोन के ब्रेकआउट का। क्यों? क्योंकि यहाँ पर अगर मैं फिबो का लेवल लगा करके दिखाता हूँ, मार्केट ने जहां से रैली किया ऊपर से लेकर के नीचे का, ठीक है, तो क्या बैठ रहा है यहाँ पर, यहाँ पर बैठ रहा है एग्जैक्ट फिफ्टी परसेंट का जोन। अगर मार्केट यहाँ से फ्लैट या थोड़ा गैप अप हो तो ऊपर की साइड में आता है, इस जोन से रिजेक्शन करता है, तो हम यहाँ पर एक सेलिंग साइड की अपॉर्चुनिटी फाइंड आउट कर सकते हैं। देखिए यहाँ से रिजेक्शन फेस करेगा तो भी, और आज के जो क्लोज होंगे उस जोन को हम टारगेट प्लान कर सकते हैं, तो यहाँ से भी एक अच्छा स्कैल्प ट्रेड हो सकता है इंट्राडे के हिसाब से, ठीक है ना। अब हमें यहाँ देखना बाइंग का, तो इस जोन के ब्रेकआउट फिफ्टी परसेंट के जोन को अगर ब्रेक करता है, साथ के साथ में ये रेजिस्टेंस जोन को ब्रेक करता है, रिटेस्ट करता है, देन ब्रेकआउट पर हम यहाँ से बाइंग साइड के लिए प्लान करेंगे Nifty50 को। बहुत ही सिंपल तरीका रखना हम उनको बाइंग साइड के लिए। सेलिंग साइड के लिए हमारे पास दो जोन हो गए, एक तो ये जोन और एक ये वाला जोन, ठीक है ना। बट हमें बाइंग का देखना है, बाइंग का हमें देखना है इस जोन के ऊपर ऊपर अगर ब्रेकआउट मिलता है तो 485 के आसपास हम यहाँ बाइंग करेंगे। स्टॉप लॉस क्या प्लान करेंगे, स्टॉप लॉस हम इस जोन का, ये जो स्विंग है यहाँ का स्टॉप लॉस प्लान करेंगे, 40 पॉइंट के आसपास बैठ रहा है, मोर देन इनफ है हमारे लिए रिस्क के हिसाब से। टारगेट क्या, टारगेट यही रिजेक्शन जोन हम प्लान करेंगे, जो कि आराम से हम लोगों को वन रेशियो टू का टारगेट देखने को मिल सकता है कल के दिन। 1900 600 के लेवल को भी ब्रेक करता है तो फिर हम लोगों को ये वाला जो जोन है 639 640 वाला, ये भी हमें देखने को मिल सकता है Nifty50 में कल के दिन। तो सिंपल स्ट्रेटेजी रखनी है हमें बाइंग और सेलिंग साइड के लिए दोनों इंडेक्स में, तो उस हिसाब से हम लोगों को प्लान करना है। आई होप आप लोगों को मैं अच्छे से एक्सप्लेन कर पाऊँ कल के दिन हम लोगों को कैसे काम करना है। आज के वीडियो में इतना ही, थैंक यू दोस्तों।